नमश्कार बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है स्वास्त और रोगमुक्त जीवन के लिए सभी लोगों को आहर में पॉस्टिक चीजों को शामिल करने के साथ रोजाना कम से कम एक मौसमी फल का सेवन जरूर करना चाहिए खानपान के आदतें सीधे तोर पर स्वास्त को प्रभावित करती हैं विशेशकर फलों से शरीर के लिए आवश्यक सभी पुर्शक तत्व आसानी से प्राप्त किये जा सकते हैं हलकी या ध्यान देने की बात ये है कि पुर्शों और महिलाओं का स्वास्त और स्वास्त रहने के लिए पोशक तत्वों के आवश्यक्ता बहुत जरूरी होती है तो आयाज इस वीडियो में ऐसे ही फलों के बारे में जानते हैं जिनका सेवन सभी पुर्षों के लिए बेहद आवश्यक होता है इन फलों को आहर में शामिल करके आप कई तरह से सेहत के लाब राप्त कर सकते हैं कोरुना काल में किवी की मांग तेजी से भड़ी है इस फल को स्वास्त के लिए बहुती लापकारी माना जाता है ये थकान से भी छुटकारा दिला सकता है साथ ही इसके अलावा ये एरेक्टाइल डिसिंफेक्शन्स के इलाज में भी फायदेमंद होता है यानि की प्रतिरक्षा प्रडाली को मजबूत बनाने के साथ ये फल योन शक्ती के लिए भी काफी फायदेमंद माना जाता है वाई अनार को सीहत के लिए सबसे फायदेमंद फलों में से एक माना जाता है इसमें कई प्रकार के विटामिन्स और खनिज पाय जाते हैं विशेशक के कहते हैं कि अनार का जूस पुर्षों में नपू संकता के इलाज में भी लाबदायक होता है शरी को तेजी से उर्जा व्रदान करने में इस फल से बहतर और क्या हो सकता है वाई उर्जा प्राप्त करने के लिए केले का सेवन सबसे बहतर विकल्फ माना जा सकता है बॉडी बिल्डरों के बीच केले को सबसे पसंदिदा फलों में से एक माना जाता है ये भी पुर्षों के लिए बहत फायदिमंद होता है साथ ये पुर्षों की यौन शक्ति को भी बढ़ाता है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहें बोल्सकाई के साथ